टूटा सुखी परिवार का सपना, शादी के आठ महीने बाद ही पती ने दिया धोका, पती की दिल फरेवी से मिला सत्मा, तो रोने धोने के बाद अब दलजीत कौर निकिया मूव ओन का फैसला, ट्रॉमा मोड से बाहर आ रही हैं दलजीत, मिटाएंगी दूसरी शादी और पती निकिल की यादे, जी हां, शादी नहीं रही, तो फिर उसे शादी से जुड़ी यादों को क्या संभालना, कुछ ऐसे ही फेज में है तीवी एक्ट्रिस दलजीत कौर, जिन्होंने अब अपनी दूसरी शादी की बूरी यादों से निकल कर मूव ओन करने का फैसला कर और इसकी शुरुआत, एक्ट्रिस ने की है उस टेटू के साथ, जो कभी उन्होंने अपनी शादी की निशानी के तौर पर निकिल के साथ अपने पैर पर बनवाया था, यही है वो टेटू जिसे अब दलजीत कौर मिटवाने जा रही है, और एक नया लुक देना चाहती है इंट्रस्टिंग बात तो यह है कि इस बदलाव के लिए भी आक्ट्रिस ने अपने फैंस से सजेशन मांगा है, दरअसल दलजीत कौर ने कुछ तस्वीरों से बना एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें आक्ट्रिस अपने और निखिल के पैर में बना एक टैटू दिखा र यही टैटू अपने पैर पर बनवाया था, अब भले ही यह टैटू पर्मनेंट हो, लेकिन दलजीत और निखिल की शादी पर्मनेंट नहीं रही, तो अब दलजीत ने भी अपनी शिशादी की कड़वी यादे और पती का दिया धोका भुला कर मूवान करने का फैसला किया है और टैटू को बदलने का डिसीजन लिया है, एक्ट्रिस ने अपने पोस्ट में लिखा है कि, टेक टू, एक टैटू जो फिर से प्यार में पढ़ने की ताकत का प्रती निधित्व करता है, फिर से भरोसा करने की ताकत, देश छोड़ने और प्यार के लिए सब कुछ समे रहा था, टेक टू एक मौका था, जो मैंने खुद को दिया, किसी को अपना पती कहने का, मेरे बेटे को ये महसूस कराने के लिए कि पिता होने का क्या एहसास होता है, इसके आगे दलजीत ने अपने पोस्ट में लिखा है कि उनकी इस शादी में पहले दिन से ही विश्वा प्रतिभद्था जैसी कोई चीज नहीं थी, इसके आगे दलजीत ने बताया है कि वो अपने टेटू को रीडिजाइन करने जा रही है, दलजीत ने लिखा है कि उन सभी के लिए जो मेरे टेटू को फिर से डिजाइन करने पर जोर दे रहे हैं, हाँ मैं ये करने जा रही हम कुछ मज़ेदार और रचनात्मक कर सकते हैं ताकि अंततहा उपचार्ज शुरू हो सके दलजीत की इस पोस्ट पर फैंस अलग-अलग रियाक्शन्स दे रहे हैं जादतर फैंस का कहना है कि दलजीत को ये टैटू रीडिजाइन करने की बजाए पूरी तरह से रिमूव करवा देना चाहिए विर रपोट एट्वेटिफोर